नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Technical Astra में और मैं हूं किशन चंद। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आते हैं स्पेस, डिफेंस और इंटरनेशनल खबरों के अलावा आपकी सेहत से जुड़ी हुई जानकारी को। तो चलिए देख लेते हैं।
दोस्तों, यहाँ पे जो पहला अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है 155 mm के बावन कैलिबर ट्रक माउंट गन को लेकर। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री कानपुर ने मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत पहली बार स्वदेशी ट्रक माउंट गन को ईजाद किया है, जो अब तक भारत विदेशों से लेता आ रहा है। दोस्तों, चेन्नई के डिफेंस एक्सपो में लॉन्चिंग के बाद ही इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अब लोगों ने जाना है। कानपुर की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ने सेना की शक्ति बढ़ाने के लिए लगातार नए नए उत्पाद तैयार कर रही है। सबसे ताज़ा उपलब्धि उसकी 155 mm बावन कैलिबर ट्रक माउंट गन की है, जिसकी लॉन्चिंग हाल ही में चेन्नई में आयोजित की गई थी। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री पिछले छह महीनों से इस प्रोजेक्ट पर मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत काम चल रहा था, जिसे अंत में सफलता मिल गई। गन की बैरल भी यहीं डिजाइन की गई है और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ही इसका निर्माण हुआ है। दोस्तों, आपको बता देते हैं कि अभी तक भारत ट्रक माउंटेड गन को फ्रांस, स्वीडन और इसराइल जैसे विकसित देशों से ले रहा था, क्योंकि अभी तक यही देश इस तरीके की ट्रक माउंटेड गन को बनाते आ रहे हैं। लेकिन अब भारत ने खुद ही इस गन को तैयार कर लिया है। इस गन में ये खास बात यह है कि विदेशी गन की तुलना में इसका वजन काफी कम है और इसकी मारक क्षमता 42 किलोमीटर से भी अधिक है। अमेरिका की एक मैगजीन है जिसको जेम्स कहा जाता है और वो रक्षा क्षेत्रों में काफी अच्छी पत्रिका मानी जाती है। उसने भी भारत की ट्रक माउंटेड गन की खूबियों के बारे में इस पत्रिका में लिखा है। मेले में आए कई विदेशी रक्षा विशेषज्ञों की नज़र भी इस गन पर थी। ट्रक माउंटेड गन की बैरल की टेस्टिंग पहले से ही हो चुकी है। अब ट्रक पर गन लगने के बाद इसका अंतिम ट्रायल होना है। तो दोस्तों, अब आप समझ सकते हैं कि किस तरह से मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत पहली बार भारत ने खुद की पहली ट्रक माउंटेड गन को ईजाद कर दिया है। दोस्तों, यहाँ पे जो अगला अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है भारत और ब्रिटेन के बीच नौसैनिक सहयोग को बढ़ाने को लेकर। दोस्तों, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ब्रिटेन की पीएम टेरेसा मे की अगुवाई में बुधवार को लंदन में एक द्विपक्षीय वार्ता हुई है। इस बातचीत में इस बात का ऐलान किया गया है कि भारत और ब्रिटेन की नौसेनाओं के बीच हिंद प्रशांत महासागर यानी कि इंडो पैसिफिक में नए सहयोग की शुरुआत होने जा रही है। इस बयान में जिस तरह से दोनों देशों ने इस क्षेत्र में अपनी शक्ति बढ़ाने में जुटे हैं तो चीन को निशाने पर लिया गया है। दोस्तों, इस बात से साफ इशारा है कि ये जो मीटिंग हुई है वो किस देश की तरफ है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि चीन की मुश्किलें आगे बढ़ सकती हैं। यही नहीं दोस्तों, ब्रिटेन ने ब्रिटेन और भारत ने इस क्षेत्र में मालवाहक जहाजों के लिए मुक्त परिवहन की बात भी की है। दोस्तों, जिस तरह से चीन ने इस वक्त साउथ चाइना सी में अपनी नौसेना की शक्तियों को बढ़ाया है, उससे पूरी दुनिया चिंता में है। इस क्षेत्र में वियतनाम, फिलीपींस, मलेशिया जैसे जैसे छोटे देश दुनिया के बड़े देशों की तरफ देख रहे हैं। आपको बता दें कि भारत यूरोप की दो बड़ी सैन्य शक्तियां यानी कि ब्रिटेन और फ्रांस के साथ मिलकर अपनी नौसेना को मजबूत कर रहा है। पिछले महीने जब फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो के साथ पीएम मोदी की रणनीतिक वार्ता में इस समुद्री क्षेत्र में आपसी सहयोग एक मुद्दा भी था। इस क्षेत्र में पहले से ही भारत, अमेरिका, जापान के बीच एक साझा रणनीति भी आगे बढ़ रही है। दोस्तों, अब लगा सकते हैं कि चीन की मुश्किलें अब आने वाले समय में बहुत ज़्यादा बढ़ सकती हैं, क्योंकि अब ब्रिटेन भी भारत के साथ आ चुका है और अब आप समझ सकते हैं कि चीन की मुश्किलें कितनी ज़्यादा बढ़ सकती हैं। दोस्तों, यहाँ पर जो अगला अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है दुनिया के सबसे बड़े विमान को लेकर। दो कॉकपिट और 28 पहियों और 6 इंजन वाला ये दुनिया का पहला विमान है। इसके डेनो यानी कि विंग स्पेस की जो चौड़ाई है वो फुटबॉल मैदान से भी अधिक है। इस विमान का नाम स्ट्रेटोलॉन्च है। इसे माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक पॉप एलन ने पिछले साल जून में इसका निर्माण किया था। ये विशालकाय विमान रॉकेट के लिए हवाई लॉन्च पैड का काम करेगा। हाल ही में इसके दो परीक्षण हुए हैं। दोस्तों, तीन और परीक्षणों के बाद इस साल गर्मियों में ये अपनी पहली उड़ान भर सकेगा। दोस्तों, आपको बता दें कि किस तरह से स्ट्रेटो लॉन्च करेगा रॉकेट लॉन्चिंग का काम। दोस्तों, इस विमान को विशेष तौर से रॉकेट और उपग्रहों को लॉन्च करने के हिसाब से डिजाइन किया हुआ है। इसके विशालकाय एयर पैड की तरह काम करेंगे, जहां से रॉकेट पेलोड को कम समय में अंतरिक्ष में पहुंचाया जा सकता है। इसके दोनों भागों के बीच की जगह पर रॉकेट या फिर अन्य पेलोड लगाए जा सकते हैं। विमान के आसमान में पहुंचने पर रॉकेट सीधे अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किए जा सकते हैं। धरती से रॉकेट लॉन्चिंग किए जाने में एक तो रिस्क और खर्चा भी ज़्यादा आता है। इसे स्ट्रेटो लॉन्च आसानी से कम कर देगा। तो दोस्तों, अब आप समझ सकते हैं कि स्ट्रेटो लॉन्च आने वाले समय में रॉकेट लॉन्चिंग और स्पेस मिशन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, यहाँ पे जो अगला अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है आपकी सेहत से जुड़ा हुआ। माइग्रेन की समस्या अब एक बढ़ती हुई परेशानी के रूप में हमारे सामने आ रही है। ये बीमारी अब किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है, चाहे वो बड़े हों या फिर बुजुर्ग। माइग्रेन की बीमारी में एक अजीब तरीके का सिर का दर्द होता है। इंसान के सिर के आधे भाग में लगातार दर्द बना रहता है। माइग्रेन की बीमारी में कुछ लक्षण होते हैं, जैसे कि सिर में दर्द तो बना ही रहता है, इसके अलावा उल्टी का आना, जल्दी थकान और चक्कर लगना आदि, ये सब माइग्रेन के लक्षण हो सकते हैं। आयुर्वेदिक उपचार से माइग्रेन की समस्या से निजात पाया जा सकता है। यदि आप हरी पत्तीदार सब्जियों का सेवन करते हैं, खासकर कि खीरा, गाजर, पालक आदि का प्रयोग करते हो, तो इससे आपके माइग्रेन की समस्या जल्दी ही ठीक हो सकती है। इसके अलावा आप मौसमी फलों का सेवन भी जरूर करें। पिसी हुई मिश्री, जी हाँ दोस्तों, मिश्री एक अचूक उपाय है माइग्रेन की बीमारी से बचने का। आप मिश्री को अच्छे से पीसकर उसे बटर के साथ मिलाकर अपने नाश्ते में प्रतिदिन खाएं और कुछ दिनों तक यदि आप इसको खाते हैं तो माइग्रेन की समस्या से मुक्ति आपको मिल सकती है। दालचीनी भी बहुत फ़ायदेमंद होती है माइग्रेन की समस्या को रोकने के लिए। यदि आप माइग्रेन के दर्द से परेशान हैं तो आप दालचीनी को पीसें और इसका लेप तैयार करके अपने सिर पर इसका लेप लगाएं। मालिश भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। यदि माइग्रेन का दर्द आपको सता रहा है तो आप हल्के हाथों से अपने सर पर मालिश करें। एक अध्ययन में ये बात भी सामने आई है कि यदि आप माइग्रेन के दर्द में हल्का म्यूज़िक यानी कि सॉफ्ट म्यूज़िक को सुनते हैं तो इससे माइग्रेन का दर्द आपका धीरे-धीरे ठीक होता रहेगा। सुबह उठकर यदि आप अनुलोम विलोम नियमित करते हैं और ताज़ी हवा में घूमते हैं तो इससे आपको माइग्रेन की समस्या से मुक्ति मिल सकती है। तो दोस्तों, जानकारी ही कई बार बीमारियों का बचाव करती है। तो ये छोटे से उपाय हैं, जरूर दोस्तों इन चीज़ों पर ध्यान दें।
दोस्तों, यदि आपको वीडियो से संबंधित कोई सवाल या प्रश्न है जरूर हमें कमेंट बॉक्स पर लिख के बताएं और दोस्तों वीडियो को लाइक डिसलाइक करना ना भूलें। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलें। धन्यवाद दोस्तों अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए।
Technical Astra को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और हमारे वीडियोस की लेटेस्ट जानकारी पाएं।